Hey guys, what is up and welcome back to my channel. So दोस्तों, आप लोगों को शायद याद होगा हमने स्टार्ट ऑफ द ईयर में बात करी थी एक बहुत बेहतरीन लैपटॉप की जो इस साल लॉन्च होना था, which is Acer Nitro 16। Now finally आप उस लैपटॉप को ऑफिशियली इंडिया में बाय कर सकते हो Amazon से, फ्लिपकार्ट से या एसर की ऑफिशियल वेबसाइट से भी। बट क्या देखने को मिलता है इस लैपटॉप में, उस बारे में मैं आज की वीडियो में बात करने वाला हूं। ट्रस्ट मी, ये बहुत बहुत ज़्यादा सही लैपटॉप है अपने प्राइस के हिसाब से। सारा कुछ इस वीडियो में आपको आज बता दूंगा, वेरिएंट वाइज डिटेल्स हम देखेंगे एंड आपको परफॉर्मेंस से लेके डिस्प्ले से लेके सारी चीज़ों के बारे में मैं बता दूंगा। वीडियो को जरूर एंड तक देखना, अगर अच्छी लग जाए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो चलिए वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं। ऑल राइट, सबसे पहले डिज़ाइन और बिल्ड की हल्की सी बात कर लेते हैं। देखो, प्लास्टिक बिल्ड आपको ये लैपटॉप मिलने वाला है, लेकिन जो डिज़ाइन चेंजेस इस बार देखने को मिलते हैं वो देख के मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा खुशी हुई, बिकॉज एसर का जो डिज़ाइन था वो काफ़ी सालों से मतलब नहीं चेंज हो रहा था। तो Acer Nitro 16 से वो आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आप बैक पैनल पे देखोगे ना, तो यहाँ पे आपको क्लियरली एक नाइट्रो का नया लोगो देखने को मिलता है एंड ये ब्लूइश और जो पिंकिश लाइंस हैं ये इसको एक नेक्स्ट लेवल लुक्स प्रोवाइड कर रही है और यहाँ पे एसर नाइट्रो क्लियरली लिखा हुआ है। उसके बाद अगर आपको मैं बॉटम का डिज़ाइन दिखाऊं तो वहाँ पे आपको मैशी एरिया मिलेगा ऑफ कोर्स एयर वेंट्स के लिए एंड पोर्ट्स की कॉन्फ़िगरेशन आपको इस बार ज़्यादातर पीछे को मिलेगी एंड पीछे आप देख सकते हो आपको आउट वेंट्स भी दिए गए हैं, साइडों पे भी आउट वेंट्स दिए गए हैं। ये अगर पर्टिकुलर एरिया आप देखो तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि ऊपर की तरफ भी आपको मैश दिया गया है ताकि आपका एयर इनटेक अच्छा रहे और आपके थर्मल्स अच्छे परफॉर्म करें। देखो, थर्मल्स पे इंप्रूवमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी बिकॉज अब स्पेसिफिकेशंस बहुत ज़्यादा ताबड़तोड़ हैं, जिसका मतलब ये है कि आपको अच्छा कूलिंग सिस्टम चाहिए होगा। एंड इस बार जो लैपटॉप का वेट है वो भी इंक्रीज हुआ है, नाउ इट इज़ 2.7 केजीज, जिसका मतलब ये है कि आपका लैपटॉप अब जो है वो भारी हो चुका है। सो, आप अपने नाजुक कंधों पे इसके बोझ को उठाने के लिए तैयार रहिए बिकॉज इसकी जो ब्रिक है वो भी 300 वॉट से ज़्यादा है। अब अगर वेरिएंट वाइज बात की जाए तो इसमें आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। जो पहला वेरिएंट है दोस्तों वो आता है at the price of 1,15,000 और जो दूसरा वेरिएंट है वो आता है at the price of 1,30,000। अब आप यहाँ पे बोलोगे यार यहाँ पे ऑलमोस्ट 15,000 का डिफरेंस है, तो वेरिएंट्स में डिफरेंसेस क्या है? वेल, उसकी भी हम बात करेंगे। सबसे पहले पहले वेरिएंट के साथ स्टार्ट करते हैं। पहले वेरिएंट में परफॉर्मेंस टर्म्स में बात करूं तो AMD Ryzen 7 7840HS octa core processor आपको देखने को मिलेगा, जो पेयर किया गया है 4050 RTX 4050 के साथ, जो six G B D D R six V RAM के साथ आता है एंड फुल पोटेंशियल वाला 4050 है, which means 140 watt T G P के साथ ही आएगा। थोड़े से बेंचमार्क्स आपके साथ शेयर कर दूं तो सिनेबेंच R23 के हिसाब से ये जो प्रोसेसर है सिंगल कोर में 1775, मल्टी कोर में 17,567 के आसपास स्कोर जो है लेके आता है। देखो, स्कोर्स तो ये बताते हैं कि प्रोसेसर में बहुत ज़्यादा दम है। So now if you are person जो सी के हिसाब से लैपटॉप ढूंढ रहे थे, मतलब अच्छे सीपीयू के हिसाब से, तो ये लैपटॉप आपके लिए एक क्लियर पिक बन सकता है। एंड जो इसके साथ जीपीयू पेयर किया गया है वो भी बहुत अच्छे पोटेंशियल के साथ आता है। एंड पर्टिकुलरली ये जो कॉम्बो है ये आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला है, ये आप मेरे से लिख के ले लो, मतलब आप हर चीज़ इस पे कर पाओगे। एंड मक स्विच का सपोर्ट है, ऊपर से थर्मल्स इंप्रूव है, बॉडी स्ट्रक्चर इंप्रूव है। तो मेरे हिसाब से जो एसर नाइट्रो 5 पुराना वाला है उससे तो बहुत एनहेंस्ड Acer Nitro 16 है ये। डिस्प्ले में तो आप कह लो कि एसर लिटरली होमवर्क करके आया है इस बार। 16 इंचेस की डिस्प्ले है जो कि 1920 क्रॉस 1200 रेजोल्यूशन के साथ आती है, 400 निट्स की ब्राइटनेस, 165 हर्ट्ज एंड 100% sRGB। तो कंटेंट क्रिएटर्स को भी अब निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आराम से वीडियो एडिटिंग कीजिए। कलर एक्यूरेसी डिस्प्ले की बहुत ज़्यादा अच्छी है। आठ जी बी की इसमें D D R five dual channel RAM मिलेगी, बत्तीस जी बी तक आप एक्सपैंड कर सकते हो। एस एस डी पाँच सौ बारह जी बी की है, ठीक है, P C I E gen four. अब यहाँ पे एक छोटी सी निराशा मुझे ज़रूर हुई है कि एटलीस्ट वन टी बी की एस एस डी ज़रूर देनी चाहिए थी, बट ये डील ब्रेकर नहीं है बिकॉज जिस प्राइस पे ये लैपटॉप आता है और जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो जस्टिफाई करती हैं प्राइस को। लेकिन अगर वन टी बी की एस एस डी हो जाती तो वो चेरी ऑन द केक बन जाता मेरे लिए, मतलब फिर तो कोई टेंशन वाली बात नहीं थी। दूसरा ड्रॉबैक आपको लग सकता है आठ जी बी की रैम, बट ऐसी टेंशन लेने वाली बात नहीं, हम दूसरे वेरिएंट की बात करेंगे, वहाँ पे आपका वो चीज़ क्लियर कर दूंगा मैं। अब जो वेरिएंट 2 दोस्तों इसमें आता है उसमें आपको दो की डिफरेंसेस मिलते हैं। पहला सोलह जी बी की रैम, दूसरा RTX 4060 आठ जी बी। अब यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है आपको, एक तो रैम के अपग्रेड की वजह से और, और ग्राफिक्स के अपग्रेड के लिए। क्या ये जस्टिफाइएबल है? देखो मेरे रिसर्च और मेरी नॉलेज के हिसाब से अगर आप मार्केट में रैम एक्सपैंड करवाओगे तो आपको चार से पाँच हज़ार खर्चना पड़ेगा, विच मीन्स एक लाख बीस हज़ार लैपटॉप की कॉस्ट आपकी हो जाती है अगर आप आठ जी बी वाला वेरिएंट लेते हो। उसके बाद सिर्फ दस हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है 4060 के लिए। अगर यहाँ पे बीस से पच्चीस हज़ार का डिफरेंस होता ना तो मैं आपको कहता 4050 ज़्यादा वैल्यू जनरेट कर रहा है, लेकिन आपको सिर्फ दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है जीपीयू के लिए। और 4060 जो है वो extra tensor cores, extra ray tracing cores and extra CUDA cores के साथ आता है, जो फॉर श्योर आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस देगा। तो वो दस हज़ार रुपया खर्चना मेरे हिसाब से वर्थ इट है। तो अगर आप एक लाख पंद्रह हज़ार खर्च ही रहे हो तो मुझे नहीं लगता आपके लिए ज़्यादा परेशानी होगी पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा स्पेंड करना है 4060 वाले वेरिएंट के साथ जाना। बाकी लिंक्स आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप बाय कर सकते हो। बाकी दोस्तों कॉमन फीचर्स में वही 90 वॉट आवर की बैटरी है, so this is an upgrade over Nitro 5 because वहाँ पे 57 वॉट आवर की मिलती थी। थ्री थर्टी वॉट का एडाप्टर है, विंडोज़ 11 पर की R G B backlit keyboard, H D web camera आपको मिलता है थर्टी एफ पी एस के साथ, वाईफाई 6 और ब्लूटूथ वर्जन 5.1। पोर्ट्स की अगर बात करूं तो लेफ्ट साइड में आपको आ जाए forty five U S B A port, micro S D और हेडफोन जैक। राइट साइड में आपको दो U S B three point two type A port मिलते हैं और केंसिंगटन लॉक। बट यहाँ पे जो सबसे क्लीन काम इन्होंने किया है वो किया है बैक साइड पे पोर्ट्स देके, उससे आपका डेस्कटॉप बहुत क्लीन रहने वाला है, which is power connector, H D M I port, एक U S B three point two gen two type C port with D C in, एक U S B type C जो यू एस बी 4 के सपोर्ट के साथ आता है। अब मैं यहाँ पे वर्डिक्ट की अगर बात करूँ तो मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया लैपटॉप्स हैं ये। एंड अगर आपको किसी वेरिएंट के साथ जाना ही है तो वो आप 4060 वाले वेरिएंट के साथ जा सकते हो। सिंस यहाँ पे सिर्फ 10,000 का आपको डिफरेंस मिलता है, बिकॉज रैम के पैसे मैंने हटा दिए, सिर्फ 10,000 एक्स्ट्रा देने के बाद आपको एक बढ़िया जीपीयू मिल रहा है एज कंपेयर टू 4050। अगर यहाँ पे 20 से 25,000 का डिफरेंस हो तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करता। तो मेरे हिसाब से अगर आप कोई भी वेरिएंट ले सकते हो, बट मैं जो पर्सनली प्रेफर करूंगा अगर आपके पास पैसों की दिक्कत नहीं है, वो 1,30,000 वाला वेरिएंट है। सो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी होगी। हम इन लैपटॉप्स पे कंपैरिजन भी लाने वाले हैं ये प्रीडेटर की नियो 16 के साथ, तो अगर आपको वो वीडियोस देखनी है तो आप हमें कमेंट्स में बताना एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना उन वीडियोस को देखने के लिए। चलिए मिलते हैं फिर किसी वीडियो में फिर किसी ऑसम कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching, thanks a lot.